हे एवरीवन, आज मैं आपके लिए बहुत ही यूज़फुल वीडियो लेकर के आई हूँ। जैसे कि बरसात के दिन आ गए हैं और जो नल बाथरूम में, किचन में टैप होते हैं उन पर खासकर जंग के निशान लग जाते हैं, या तो जंग के निशान नहीं तो खारे जो पानी के निशान होते हैं वो तो वो छूटते नहीं हैं, बहुत ही भद्दे लगते हैं साफ़ करने के बावजूद भी। तो आज मैं उनको आपको साफ़ करके दिखाऊंगी। तो सबसे पहले तो आपसे बोलना चाहूँगी कि आप ये मत बोलिएगा कमेंट में कि इतने गंदे आपके टैप हो रखे हैं। तो ये सिर्फ मैंने वीडियो बनाने के लिए इसको मैंने लगभग दस दिन पंद्रह दिन छोड़ा है, नहीं साफ़ किया था, ऐसे ही पानी डाल के साफ़ कर लेती थी। और क्योंकि मैं आपको क्यों बता रही हूँ ये चीज़ें, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है ना, मैं अगर साफ पे करती हूँ कोई चीज़ आपको प्रैक्टिकल करके दिखाती हूँ, यूज़ करके दिखाती हूँ, तो आप लोग बोलते हो, आप बहुत सी कुछ कम लोग जैसे कि आपका तो साफ़ था, आपने क्या किया, और गंदा करके दिखाती हूँ तो लोग बोलते हैं कि इतना गंदा रखते हो। तो देखिए वीडियो बनाने के लिए ये मैंने मुझे करना पड़ता है, करना पड़ा है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पे आज मैं आपके साथ बहुत ही यूज़फुल चीज़ बताने वाली हूँ, सिर्फ घर की चीज़, कोई भी आपको बाहर से चीज़ लाने की ज़रूरत नहीं है, और आप अपने टैप को इस तरीके से चमकता हुआ बना लेंगे। आप कोई कह सकता है कि ये टैप नए नहीं हैं, इतने भयंकर जंग के निशान थे उस पर, इनको हम कैसे नया करेंगे सिर्फ घर की चीज़ों से। तो चलिए यहाँ पे सबसे पहले तो हमें लेना है बाउल। तो बाउल हमने जो लेना है वो या तो कांच का लेना है या प्लास्टिक का लेना है, इसका ध्यान रखना, कोई भी मतलब धातु का ना लें। तो यहाँ इस तरह का बाउल ले लीजिए। और अब हमें लेना है यहाँ पे पेस्ट। पेस्ट आपको वाइट वाला लेना है, या तो आप कोलगेट ले लीजिए या पेप्सोडेंट वगैरह जो होते हैं वो वाला ले लीजिएगा, क्लोज़अप वगैरह या और पेस्ट ना लें। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पेस्ट लिया है और यहाँ पे एक बड़ा चम्मच लिया है मैंने खाने वाला सोडा। ये सारी चीज़ें आपको घर पे ही मिलेंगी, कोई भी चीज़ आपको बाहर से लाने की ज़रूरत नहीं है। एक से थोड़ा सा डाला है। जो आज हम जो सॉल्यूशन बनाने जा रहे हैं वो बहुत ही इजी है और बहुत मिनटों में आप इसको अपनी साफ़ कर लेंगे। तो यहाँ पे आधा नींबू लिया है मैंने, नींबू को इसमें हम डाल देंगे। तो जैसे ही नींबू डालेंगे तो सोडा जो है रिएक्ट करता है। इसको अच्छे से एक ब्रश की सहायता से, जो पुराना टूथब्रश होता है उसकी सहायता से मिक्स करके एक पेस्ट जैसा बना लेंगे। गाढ़ा सा पेस्ट हो जाएगा, जैसे आप देख सकते हैं। इस पेस्ट से यानी इस जो हमारा सॉल्यूशन है इससे हम कम से कम पाँच से छः टेप अपने साफ़ कर सकते हैं। देखिए थोड़ा सा सामान लगता है बिल्कुल। यहाँ पे हमने अब अपने टैप को देख लेते हैं, ये देखिए कितने गंदे हो रखे हैं। तो यहाँ पे आपको इस पर लगाना है अच्छे से। ये देखिए, या तो आप ब्रश की सहायता से लगा सकते हैं, एक गाढ़ा गाढ़ा सा पेस्ट लगा दें इस पर। अगर ज़्यादा आपके गंदे हैं, बहुत ज़्यादा, जैसे ये मेरे हो रखे हैं, इनको मैंने कम से कम पंद्रह दिन से साफ़ नहीं किया था <laughs> इसीलिए सिर्फ वीडियो के लिए। तो ये देखिए इनको आपको लगा देना है ब्रश से, या फिर आप नींबू ले लीजिए जो मैंने यूज़ किया था उसी नींबू से आप लगाएंगे तो और ज़्यादा अच्छे रिजल्ट आएंगे। ये देखिए इस तरीके से सारी जगह जहाँ पे ये गंदा हो रखा है पूरी टैप पे आप इसको लगा दीजिए, गाढ़ा गाढ़ा सा पेस्ट लगा दीजिए अच्छे से। और ये काफ़ी मतलब बहुत ज़्यादा इससे इफ़ेक्टिव है, बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव। मिनटों में ये साफ़ हो जाएंगे आपके टैप, आपको घंटों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मिनटों में हो जाएंगे। और ये देखिए, ये वाला टैप आपको साफ़ लग रहा होगा ना, तो मैंने पहले प्रैक्टिकल करके देखिए यहाँ देखा, क्योंकि मैं आपके साथ वही शेयर करती हूँ जो सही होता है, जो मैं यूज़ करती हूँ। तो मैंने पहले यूज़ करके देखा ये सच में वर्क कर किया या नहीं, ये मैंने खुद से ही अपना सोल्यूशन बना के खुद से देखा कि किस तरीके से मैं इसको कर सकती हूँ। एकदम साफ़ हो गया था मिनटों में लगाते ही, तो मैंने कहा चलो अब आपके साथ शेयर करते हैं। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से पूरे दोनों टैप पे मैंने इसको अच्छे तरीके से सॉल्यूशन को लगा दिया है। और इस तरीके से आपको साथ ये नीचे जो होता है ना, देखिए आप एक चीज़ और देखिए, जैसे जैसे मैं लगाती जा रही हूँ तो ये कलर जैसा छूटता जा रहा है, जैसे कि ये ये जंग है ना, ये थोड़ा थोड़ा अपने आप ही पहले से छूटने लगे लगाते ही लगाते। तो इसको आपको कम से कम पंद्रह मिनट छोड़ना है। अगर बहुत ज़्यादा दाग हैं वाइट उसके खारे पानी के या जंग के, तो आपको पंद्रह मिनट छोड़ना पड़ेगा, कम से कम पंद्रह से बीस मिनट। और ये देखिए मैं जैसे हाथ से ही दिखा रही हूँ भी आपको करके, लगाते ही तुरंत छूटने लगा है, क्योंकि इसमें जो हमने सोडा डाला है ना, वो मैल को फुलाता है, नींबू मैल को काटता है। तो यहाँ पे देखिए अभी एक स्क्रबर लेना है आपको थोड़ा सा, जैसे इसमें स्टील जैसा वो हो, उससे आप बहुत अच्छे से साफ़ कर पाएंगे इसको। तो यहाँ पे बस आपको इसको देखिए, मैं जैसे जैसे इसको रगड़ती जा रही हूँ और ये क्लीन होता जा रहा है। कोई फेक नहीं है, बस आपके साथ मैं सीधा दिखा ही रही हूँ, मैंने कहीं वीडियो कट नहीं किया है बिल्कुल भी। तो बस जैसे ही आप इसको पंद्रह मिनट के बाद लगाएंगे, चूने से इसको साफ़ करेंगे, थोड़ा सा रगड़ेंगे हल्के हाथों से ही, और ये बिल्कुल चमक जाएगा। और मैं रियली बता रही हूँ, जब मैंने ये साफ़ किए तो तब हस्बैंड घर पे नहीं थे, उसके बाद ये घर आए तो ये भी सच में शौक रह गए, बोले किससे साफ़ किए, मुझे बार बार पूछें कि ये बताओ साफ़ किससे किए। मैंने कहा नहीं बताऊंगी नहीं कि किससे मैंने साफ़ किए, कि नहीं कुछ तो किया है, क्या किया, क्या मंगाया, कुछ बाज़ार से मंगाया? मैंने कहा नहीं, मैंने घर की चीज़ों से। तो ये देखिए आप इसको इस तरीके से अच्छे से रगड़ रगड़ के साफ़ कर लीजिए। जहाँ भी आपके निशान हैं, दाग हैं, स्पॉट हैं, जंग के निशान हैं, पानी खारे पानी के निशान हैं, सभी बिल्कुल साफ़ हो जाएंगे दस से पंद्रह मिनट में। अगर कम गंदे हैं तो आप इसको पाँच मिनट रख लीजिए। बस आप देखिए इसको धो दीजिए पानी से ही और देखिए रिज़ल्ट आपके सामने है। कोई फेक तो मैं करती नहीं हूँ कभी, आपके साथ सच ही शेयर करती हूँ और सही चीज़ें ही शेयर करती हूँ। तो यहाँ पे मैंने इनको धो दिया है अच्छे से और अब मेरे टैप बिल्कुल न्यू एंड क्लीन हो गए, एकदम नीट एंड क्लीन, और लग रहे हैं बिल्कुल कि अभी अभी नए लगे हैं ये। इतनी अच्छी यहाँ पे लाइट की फोकस नहीं आ रही, जितना ये देखने में और चमक रहे थे ना, उतना मैं बार बार कोशिश कर रही थी कि कैमरे में अच्छे से कैद हो जाए, लेकिन हो नहीं पा रहे थे जितना ये साफ़ हो गए थे। एकदम चमक ही मार रहे थे बहुत ही ज़्यादा। और फिर काफ़ी गंदे थे कई दिन से, जब हालांकि मैं डेली के डेली अपने टैप को साफ़ करती हूँ, मेरी आदत में है ये, लेकिन सिर्फ वीडियो बनाने के लिए मैंने इतने दिन के लिए इनको छोड़ा, जो कि मुझे बहुत ज़्यादा गंदे लग रहे थे। मैं सोच रही थी कब इनको मैं साफ़ करूँ, कब मेरी वीडियो बने। तो चलिए आज की वीडियो अगर यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ फ्रेंड्स फैमिली में शेयर कीजिएगा। चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलती हूँ आपको इस अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye, take care, Radhe Radhe, thanks for watching.